मणिपुर की राजधानी इंफाल में अभी ताजा घटनाक्रम क्या है, क्या है अभी हालात, बता रहे हैं हमारे संवाददाता आशुतोष मिश्रा। आपको दिखाते हैं उनकी रिपोर्ट।
लंबे समय से मणिपुर के अलग अलग इलाकों में इसी तरह के प्रदर्शन चल रहे हैं। जिन दो कम्युनिटी के बीच ये पूरा युद्ध छिड़ा, हर जगह पर आपको इसी तरह के प्रदर्शन दिखाई पड़ेंगे। हम जहां इम्फाल से बाहर निकल रहे हैं तो आप शहर के इलाकों में देखेंगे कि ये वो महिलाएं प्रोटेस्ट कर रही हैं और सबसे ज़्यादा मांग ये हो रही है कि जो इनके नेता इस समय दिल्ली गए हुए हैं, देश के अलग राज्यों में जा रहे, कह रहे हैं बिना कोई सोल्यूशन लिए, यानी बिना कोई रास्ता निकाले वापस लौट करके ना आए मणिपुर, क्योंकि इन सबको एक रास्ता चाहिए। हालांकि विरोध यहाँ पर जो चल रहा है वो आसाम राइफल को भी लेकर के है, प्रशासन को भी लेकर के, और कह रहे कोई सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन यानी एक अलग प्रशासन नहीं चाहिए। तो कुल मिलाकर के अभी जो स्थिति है आप देखेंगे कि बाकी शहरों पर मैं एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं कि अभी भी कुछ घंटों के लिए रियायत दी जाती है, दिन में कर्फ्यू हटा लिया गया है, लेकिन चूड़ाचांदपुर जो सबसे ज़्यादा प्रभावित इलाका हुआ था वहाँ स्थिति आज भी गंभीर बने हुए है। बाकी शहरों में आप देखेंगे कि लोग निकल तो रहे हैं ज़रूरत के काम के लिए, क्योंकि उतनी राहत दे दी गई है, लेकिन क्या भारत के पूर्वोत्तर इस राज्य में ऐसी स्थिति लगातार रहने दी जा सकती है? और इसीलिए सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है वो सर्वदलीय बैठक, क्योंकि लगातार सरकार पर भी दबाव है, विपक्ष भी सवाल पूछ रहा कि आखिर यहाँ के हालात सामान्य कैसे होंगे और वो सामान्य कैसे होंगे, उसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं, यही सारी जानकारी गृहमंत्री तमाम उन दलों को देंगे। लेकिन इस बीच आप इम्फाल में जो देख रहे हैं, मणिपुर में देख रहे हैं, वो प्रदर्शन जस का तस जारी है। हालांकि हिंसा की जो घटनाएं हैं उसमें कुछ कमी जरूर हुई है, लेकिन बावजूद सौ डेढ़ सौ लोग जिस हिंसा में जिस राज्य में मारे गए हों, आप समझ सकते हैं कि वहां की स्थिति कैसी हो सकती है। इम्फाल से ग्राउंड रिपोर्ट लेकर नासिर के साथ मैं आशुतोष मिश्रा, Aaj Tak.
तो इम्फाल में मणिपुर की राजधानी, वहां से रिपोर्ट आपको हम दिखा रहे थे। धरना प्रदर्शन वहां भी चल रहा है। दिल्ली यहां पर भी जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन जारी है और इस बीच सर्वदलीय बैठक भी होनी है दोपहर तीन बजे। दो सहयोगी हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस, इस वक्त अक्षय डोगरे हमारे साथ जुड़ रहे हैं जंतर मंतर से और जितेंद्र बहादुर सिंह जुड़ रहे हैं। जितेंद्र, आपके पास सबसे पहले आना चाहेंगे, अभी अपडेट क्या है? सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है, क्या है लबोलुबा?
आशुतोष, तीन बजे के आसपास ये सर्वदलीय बैठक शुरू होगी पार्लियामेंट लाइब्रेरी के अंदर और यहाँ इस बैठक की अध्यक्षता खुद गृह मंत्री अमित शाह करेंगे। पिछले बावन दिनों से जिस तरीके की सिचुएशन मणिपुर में बनी हुई है उसको लेकर के पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से लगातार ये मांग की जा रही थी कि केंद्र सरकार को सभी पार्टियों से बातचीत करके इस पूरे मामले को लेकर के हल निकालना चाहिए। यही वजह है कि केंद्रीय गृह मंत्री ने सभी पॉलिटिकल पार्टीज, ज्यादातर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको न्योता दिया गया है सर्वदलीय बैठक के लिए, जिसमें से जो TMC है या फिर NCP की तरफ से साफ कर दिया गया है कि उनके बड़े नेता तो उसमें शामिल नहीं हो रहे हैं, लेकिन दूसरे जो नेता है उनके प्रतिनिधि उनको यहां पर भेजा जा रहा है। कांग्रेस पार्टी के जो पूर्व मुख्यमंत्री मणिपुर के रहे हैं इबोबी सिंह, उनको भी इस मीटिंग में भेजा जा रहा है। कांग्रेस पार्टी ने यह क्लियर कर दिया है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि पिछले बावन दिनों में जिस तरीके से वहां पर हिंसा हुई है और उस हिंसा को रोकने के लिए खुद गृह मंत्री अमित शाह तीन दिनों का दौरा उन्होंने मणिपुर का किया था और उस दौरान कई बड़े निर्णय लिए गए थे। जिन लोगों ने हथियार उठाया हुआ है उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। सीबीआई भी एक्शन कर रही है, छह मामले दर्ज करके सीबीआई जो है इस पर एक्शन कर रही है। वहीं सुरक्षा बलों की अगर बात करें तो सुरक्षा बल अलग अलग जगहों पर जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पर अभियान चला रही है और एक हजार से ज्यादा हथियारों को जब्त किया है या फिर जो वहां पर जिन लोगों ने हथियार उठाया था उन्होंने उन हथियारों को सरेंडर किया है।
जी जितेंद्र,
तो ये तमाम जानकारी आज जो पॉलिटिकल पार्टीज इस इस सर्वदलीय बैठक में मौजूद रहेंगी उनको दिया जाएगा और आगे का सोल्यूशन निकालने के लिए केंद्र सरकार जो है पॉलिटिकल पार्टी से पूछेगी। हो सकता है कि एक कोई डेलीगेशन यहां से भेजा जाए।
ठीक है जितेंद्र, ठीक है जितेंद्र, आप नजर बनाकर रखें, आपका हम दोबारा रुख करेंगे। जंतर मंतर आप सभी दर्शकों को लिए चलते हैं, क्या है हालात जानते हैं। अक्षय डोंगरे हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। अक्षय, लोगों की मौजूदगी है वहां पर, क्या कह रहे हैं, क्या है तस्वीर, ये सब कुछ आप दर्शकों को अपडेट करें।
आशुतोष, जंतर मंतर की अगर बात की जाए तो अभी आधा घंटा पहले तक यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा था, जहाँ पे हजारों लोग मणिपुर के कई इलाकों से आए हुए थे और उन सभी की एक ही मांग थी कि सरकार जिस तरह से नाकामयाब रही है, चाहे वो केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकार, क्योंकि सेक्शन 355 लगाया गया है, ऐसे में मणिपुर में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की जिम्मेदारी अब केंद्र सरकार की है, लेकिन फिर भी हिंसा की लगातार घटनाएं आ रही है। और कल ही की जिस तरह आपने बात बताई तो अब आर्म फोर्सेज यानी कि हमारी भारतीय सेना जो वहां पर मौजूद है उनके ऊपर भी हमले हो रहे हैं। इनफैक्ट कल स्पीयर कोर जो इंडियन आर्मी का है उनकी तरफ से अपडेट किया गया कि उरंगपत और ग्वालताबी इलाका है, ये इम्फाल से लगा हुआ इलाका है, जहां पर इंडियन आर्मी के जब कॉलम्स मूव कर रहे थे, जब उनकी फोर्सेस मूव कर रही थी तो उनके ऊपर भी हमला हुआ और उसके बाद जब उनकी गाड़ियां रोक दी गई तब उन्होंने पैदल ही मार्च करके पूरे एरिया को कॉर्डन किया और जो लोग, जो मिसक्रिएंट्स इनमें इन्वॉल्व थे, जिन लोगों ने गोलाबारी भारतीय सेना के कॉलम्स पर की थी और उनके खिलाफ एक्शन लिया गया, एडिशनल कॉलम्स भेजे गए। और लगातार दूसरा दिन था जब भारतीय सेना तक के ऊपर हमला हो रहा है वहां पर, तो हालात अब बद से बदतर हो चले हैं। और अगर बात की जाए इंडियन आर्मी की तो उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ लोकल नेता भी ऐसे हैं जो लोगों को भड़का रहे हैं, लोगों को उकसा रहे हैं और फोर्सेस के ऊपर हमले करवा रहे हैं। जिस तरह से जितेंद्र बहादुर ने हमें बताया कि सीबीआई भी अब इस पूरे मामले में जांच कर रही है, तो कल जब सीबीआई, परसों जब सीबीआई की टीम्स सबसे पहले इम्फाल पहुंची थी तो लोकल्स द्वारा वहां पर उनका भी विरोध किया गया था। कहीं ना कहीं उनकी टीम्स को भी मूवमेंट, उनकी टीम्स का मूवमेंट जो था वो प्रभावित किया गया था, क्योंकि उनका जो मेन मकसद था वहां पर वो इस चीज की जांच करना था कि आ, कितने हथियार असल में पुलिस स्टेशन और मिलिट्री जो जो वहां पे पुलिस के ट्रेनिंग ग्राउंड है वहां से चोरी किए गए हैं लोकल्स द्वारा। लेकिन उनके जो, जो जिससे पहले कि जांच शुरू कर पाते, आ, रिपोर्ट ये बताई जा रही है कि वहां पर लोकल्स द्वारा उनके मूवमेंट को कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश की गई। तो हालात सामान्य बिल्कुल भी नहीं है, लोगों, कई लोगों की जान जा चुकी है। और मैं कुछ दिन पहले ही मणिपुर से वापस आया हूं तो वहां पर लगातार हर हर शहर के इलाकों में आगजनी की घटनाएं हो रही है, टारगेट कर करके घरों को जलाया जा रहा है, लोगों पे हमले हो रहे हैं।
ठीक है, ठीक है अक्षय, आप नजर बनाकर रखें।